So finally guys, आचुका है Dream Cricket Game के अंदर एक और New Update और इस New जो Mega Update निकल कर आया है इस Update में guys आपको काफी सारे New Features, काफी सारे New चीज़े अड़ हुआ है जिसका ही आज इस Full Review वीडियो में आपको पता लगने वाला है कि क्या-क्या Changes के साथ ये Dream Cricket Game के अंदर इस New Mega Update निकल कर आया है और इसका Review में आपको काफी सारे New Features के बारे में भी पता लगने वाला है जो आपको इस गेम के अंदर New देखने को मिला है तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है आज का ये वीडियो हो तो टेफिनेटली वीडियो को सुरू से लेके लास तक देखना तो अभी का अभी इस वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि बाद में ये सारे New सुनने के बाद आप लाइक कर न भूल जाओगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को बाद दबा करेकना तकि ऐसे ही सर्प्राइज वीडियो आपको हमेशा ही सबसे बहले देखने को मिलता रही तो गाईस अम लोग ऐसे ही काफी सारे फीचास है जो ड्रीम क्रिकेट गेम के अंदर देखना चाते है एक न्यू अपडेट को रिलिस किया है जिसका फूल फीचास के बारे में कमपडेश ने दीटेल सेयर किया है और यह जो आप देटे इसका gameplay वीडियो भी आपको दिखाऊंगा लेकिन सबसे पहले मैं आपको features बता देता हूँ तो सबसे पहले guys इस game के अंदर quick match यानि कि आपको अभी quick match का features game के अंदर देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आप अपने हिसाफ से team को selection करके उसके बीच में match खेल सकते हो दो ओबरका, पाच ओबरका, एक ओबरका जो भी आप खेलना चाते हो वो आप कर सकते हो आप difficulty आपने हिसाफ से set कर सकते हो easy mode या फिर medium या फिर high आप अपने हिसाफ से set करके उसको gameplay कर सकते हो उसके साथ साथ यहाँ पर आपको अभी देखने को मिलेगे international के साथ साथ अभी आपको legend league भी देखने को मिलने वाला है यानि कि आप legend league के अंदर यहाँ पर आप quick play match के अंदर legend league को अगर select करोगे तो आप legend यानि कि जो भी सारे player return हो चुका है उसके बीच में भी आप उसका जो team है जो आभी आपको बता है कि legend league शुरू होने जा रहा है तो उसका भी आप यहाँ पर मजा ले सकते हो वो भी इसके अंदर add हो चुका है तो आप उसके बीच में भी match करके gameplay कर सकते हो उसी के सासद यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे option देखने को मिलेगा जैसा कि यहाँ पर आपको gameplay में improvement देखने को मिला है जो company ने mention भी किया है यहाँ पर new drive action एड़ हुआ है उसी के सासद आप ballar को भी change कर पाओगे एसे काफी सारे छोटे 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 changes हुआ है gameplay के अंदर यानि कि आप अभी ballar को select कर पाओगे उसी के सासद player जब run लेगा तब drive मरेगा तो यह पहले नहीं था जो फिलाल इस game के अंदर add हुआ है इस update के अंदर तो यह भी एक नया चीज है आप अपने हिसाब से ballar को select कर पाओगे यह भी पहले नहीं था जो अभी हो चुका है उसी के सासद आपको और देखनों को मिलता है कि action replay गेम के अंदर यह जो गेम है dream cricket game इसके अंदर action replay का features नहीं था जो अभी इस game के अंदर finally आपको देखनों को मिल जाता है कि action replay यानि कि आपको कोई shot मनोग या फिर आपका wicked गिरेगा तो अभी उस time आपको action replay दिखाया जाएगा जो काफी अच्छा है जो important था finally company ने उसको भी इस game के अंदर include कर दिया है उसी के सासद free hits इस game के अंदर free hits यानि कि no ball का option ही नहीं था कि free hits का option भी आपको यहाँ पर देखनों को मिलता है जो एक काफी important features था और ये जो update है guys ये google play store पर आ चुका है और इस update में ये सासद new batting shot भी आपको देखनों को मिला है काफी सारे new cutscenes देखनों को मिला है यानि कि काफी सारे new batting shot आपको देखनों को मिलेगा जो game के अंदर पहले version में नहीं था लेकिन इस update करने के बाद आप लोग gameplay जब करोगे आपको काफी सारे new batting shot भी देखने को मिलने वाला है तो guys यहापर थो मैंने आपको सारे features बगरा बता दिया है और यहापर guys update भी show कर रहा है तो आप लोगों का भी update आया होगा तो आप लोगों का भी update में बैठा दो और आप लोगों का भी update हो जाएगा लेकिन update करने से पहले आप लोग जान लो कि क्या-क्या features एड़ वा है तो what's new में यहापर company ने काफी सारे features को mention किया है जो सारे features मैंने आपको बताया वो सारे features यहापर आपको mention किया है company जैसे कि baller को आप changes कर सकते हो आपको run लेने का time drive का option मिलेगा free hit and no wall का option देखने को मिलेगा new batting shot देखने को मिलेगा और उसी के सासर legend league का tournament भी आप यहापर play कर सकते हो यानकि quick play match का option भी आ चुका है तो आप अपने हिसाब से quick play match के अंदर जाके international या फिर domestic बगरा उसको आपने हिसाब सेट करके play कर पाओगे वहापर option दिया गया है एक new quick play का option जो आपको homie skin के अंदर ही देखने को मिल जाएगा तो यह जो update है जिसका version है 1.4.17 तो यह जो फारसन ही है 17 November को निकल कर आया है और यह update काफी जादा अच्छा update है गाइस update करने के बाद gameplay में भी improvement देखने को मिलता है मैं आपको gameplay करके दिखा देता हूँ तो सबसे बहले मैं जब game को open किया तो अब मेरे सामने नीचे quick play match का option शो किया है और आपका भी quick play match का option new देखनों को मिलेगा quick play match का option पहले नहीं था जो इस update में add हुआ है गाइस तो quick play match option में जाके अब अपनी हिसाब से team को select करके play कर पाओगे जो एक काफी ज़्यादा demanding features था जिसके ओपर company ने बोला भी था हम लोगों ने भी काफी ज़्यादा request किया था कि quick play match को लेकर आओ काफी important feature से तो finally guys company ने हम सभी का बात सुन कर जो quick play match का feature से वो game के अंदर implement कर दिया है जो एक काफी ज़्यादा request काफी ज़्यादा demanding feature से जिसको definitely game के अंदर होना चाहिए था लेकिन देर से आया दुरस आया काफी important feature से finally देखने को मिल चुका है तो quick play match के अंदर जाके आप international team के बीच में match कर पाओगे और उसके साथ साथ super smash का tournament भी वहाँ से play कर पाओगे और उसके साथ साथ आप लोग कोई legend league के अंदर match play करना चाहते हो तो ओ भी कर पाओगे तो उसके साथ साथ easy difficulty mode आप medium difficulty mode भी set कर सकते हो उसके साथ over भी आप अपनी साथ सेट बगड़ा कर सकते हो जो normally quick play match के अंदर others cricket game के अंदर होता है वही same यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है उसके साथ साथ guys gameplay में improvement देखने को मिलेगा जब आप gameplay करोगे तो आपको काफी सारे new betting shot देखने को मिलेगा जो game के अंदर new add हुआ है जो देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगता है काफी सारे new betting shot देखने को मिलेगा जब आप gameplay करोगे आपको खुद पता लगेगा कि यह shot new add हुआ है तो company ने mention भी क्या है लेकिन कौन सा कौन सा new shot add हुआ है वो तो पता नहीं चला है जब आप game को play करोगे आप लंबे समय तक game play करोगे तब आपको बहुत सारे new betting shot देखने को मिलेगा उसी के साथ पहले किया था कि आप baller को select नहीं कर पते थे कि कौन से baller से आप balling करोगे तो अब ही आप baller को select करके balling करा सकते हो तो यह option भी company ने दे रहा है and no ball जो no ball आप लोग पहले देखने थे कि इस game के अंदर no ball का option नहीं था भी no ball भी होगा तो no ball का option भी company ने इस game के अंदर डाल दिया है तो काफी important features को ले कर एक mega update google play store पर release हुआ है जो काफी ज़दा demanding features definitely आपको यह update करना चाहिए आप लोग google play store पर जा कि इस update को करो and इस video को like करो share करो and आपना जो भी new features का feedback है इस video के नीचे share करो ताकि company को में आने वाले जो update होगा हो जिसके अंदर कोई new features है जो आप लोग demand कर रहे हो और डाल सके आप आप लोग ओ वाला features इस comment section में भर दो ताकि इस video में company को share कर दो कि यह सारे features आभी लोग demand कर रहे है जैसे कि आप लोग quick play features के demand कर रहे थे ओ फाइनली आ चुका है तो आभी next कौन सा features है जो इस dream cricket 24 गेम के अंदर आना चाहिए जिसके लिए आप लोग excited हो ओ मुझे comment करके बताओ और आप लोग अपना कोई भी feedback है कोई भी problem हो रहा है इस game के बारे में ओ भी इस video के नीचे comment करके share करो कि मेरे को ये problem हो रहा है मेरे को ये problem हो रहा है ताकि company को भी मैं बता सकूँ कि user को ये problem हो रहा है क्योंकि ये कि हम अभी भी बिटा वर्सेन में है तो definitely बहुत सारे features आएगा तो अभी तो wait करो बहुत सारे और भी new features आएगा मेरे चैनल पर भी video आएगा इस video को देखकर आपको definitely काफी मज़ाया होगा मैंने सभी features के बर में बता दिया है